फाइनली बारत फिल्म का थर्ड सेड्यूल की भी शुटिंग हो गई कम्पलीट हेलो फैंस आप देख रहे हैं FSTAR NEWS बारत फिल्म की शुटिंग दड़ादर खत्मा हो रही है बता दू कि ये फिल्म का फर्स सेड्यूल मुंबई में शुट हुआ इसके बाद मालता में और ये फिल्म का तिसरा सेड्यूल चल रहा था अबुदाबी में लेकिन अब अबुदाबी का भी स्केड्यूल रैप अप हो चुका है जेन की जानकारी खूद ये फिल्म के डायरेक्टर अली अबबा जफर ने दी है बात करें अबुदाबी की शुटिंग की तो यहाँ पर बहुत सारे एक्सन सीन और रोमांटिक गाने की शुटिंग होई थी और आज अबुदाबी में यह फिल्म की शुटिंग कम्पलीट हो चुकी है और बात करें में फिल्म की तो ये फिल्म में ली रोल में सलमान खान का ट्रिना केफ दिशापटानिक टबू सुने ग्रोवर जैसे कलाकार होंगे और ये फिल्म रिलीज होने वाली है अगले साल इद पर फिल्म आप क्या कहेंगे इस न्यूस को लेकर वहां में कमेंड करें दिपिका के फैंस बढ़के स्रिसंद पर हेलो फैंस आप देख रहे हैं एफेश्टान न्यूस स्रिसंद ने बिग बोस के घर में एंट्री ले ली है लेकिन लगता है कि स्रिसंद अब गेम खेलने नहीं बलकि स्रिफ दिपिका को टार्गेट करने के लिए आये है और स्रिसंद दिपिका को लेकर हर कंटेस्टन को बढ़का रहे है और सब कंटेस्टन को उनके खिलाफ कर रहे है और उतने में इस सोचल मीडिया पर बिग बोस के फैंस स्रिसन पर बढ़के हुए नजर आ रहे है ज़िए उनका कहना है कि सबसे बड़ी गेम तो स्रिसन खेल रहा है जब वो पहले तीन हफते में ज्यादा गुसा और घर से बाहर जाने की बात कर रहा था तब सबसे ज्यादा संभादा डिपिका ने और सिर्फ एविक्षन के वार के दर्मियान स्रिसन बिना जाने डिपिका को टार्गेट कर रहे है जैस स्रिसन तो यहाँ तक भी कह दिया है कि मैं अद डिपिका की कोई बात नहीं सुनूंगा और मैं उसको तबाह करके रहूंगा और दुनिया को उनका असली चेहरा दिखाऊंगा लेकिन social media पर Big Boss के fans डिपिका को support कर रहे है उनका कहना है कि डिपिका right है जबकि कई fans का कहना है कि जो स्रीसन कर रहे है वह भी बिलकुल right है आपको क्या दखता है कि स्रिसन और दिपिका में से कौन राइट है और उन दिनों जो स्रिसन दिपिका से बिहेवियर कर रहे है वो सही है कि गलत वहां में कमेंट जरूर करे ये नीज पसंद आए जो उसे लाइट करे आगे की खबरे के लिए फेस्टान्यूस को जरू सब्सक्राइब करें